नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। दिल्ली एमसीडी चुनाव के नतीजे सामने आ चुके हैं। aam aadmi party MCD में सत्ता पर काबिज हो चुकी है। 134 सीटें aam aadmi party ने हासिल की है, लेकिन वहीं BJP ने भी aam aadmi party को कड़ी टक्कर देते हुए 104 सीटों पर कब्जा किया है। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी 9 सीटों पर उन्हें जीत हासिल हुई है। निर्दलीय के खाते में भी 3 सीटें गई हैं। तो इस तरह से ये पूरा चुनावी नतीजा एमसीडी का रहा है, जहां कहीं ना कहीं aam aadmi party और BJP के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिला। लेकिन aam aadmi party की इस जीत में भी BJP इसे हार बता रही है, क्योंकि जिस तरह से दावा किया गया aam aadmi party की ओर से कि 230 सीटें aam aadmi party हासिल करेगी 250 में से, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और 134 सीटों पर ही aam aadmi party सिमटी। लेकिन सवाल यह है कि जहां एक तरफ aam aadmi party के तमाम जो बड़े चेहरे थे, फिर चाहे बात डिप्टी सीएम Manish Sisodia की की जाए, चाहे बात Satyendar Jain की की जाए, वो तमाम चेहरे पूरी तरीके से धराशायी हो गए और उनके इलाकों में aam aadmi party ने जीत हासिल नहीं की। लेकिन हम बात BJP के तमाम सांसद के जो क्षेत्र हैं, यानी जो संसदीय क्षेत्र हैं, उनकी करेंगे। सबसे पहले बात BJP के जो सांसद हैं Gautam Gambhir, जो कि ईस्ट दिल्ली से BJP के सांसद हैं, वहां दरअसल उनका परफॉर्मेंस सबसे अच्छा रहा है। उनके इलाके में BJP ने जीत का परचम लहराया है। आपको ये बता दें कि Gautam Gambhir की ईस्ट दिल्ली में BJP ने बेहतर प्रदर्शन किया है, शानदार प्रदर्शन किया है और यहां की कुल 36 वार्ड में से 22 में BJP को जीत मिली है। 11 सीटों पर aam aadmi party ने कब्जा जमाया है, जबकि 3 सीटें जो हैं वो कांग्रेस पार्टी के खाते में आई हैं। यानी 36 में से 22 सीटों पर BJP ने जीत हासिल की है कि अपने आप में शानदार प्रदर्शन है। बतौर अगर सांसद के तौर पर Gautam Gambhir की बात की जाए तो, और इसको लेकर उन्होंने ट्वीट भी किया है जिसमें उन्होंने ईस्ट दिल्ली की जनता को धन्यवाद भी दिया है और लिखा है कि thank you east Delhi, Ghazipur कूड़े का पहाड़ हम ही खत्म करेंगे, जय हिंद। ये ट्वीट Gautam Gambhir जो कि BJP के सांसद हैं ईस्ट दिल्ली से, उनकी तरफ से ट्वीट किया गया है। इस जीत पर BJP की उन्होंने खुशी जाहिर की है। आपको ये बता दें कि Gautam Gambhir लगातार राजधानी दिल्ली में जो एमसीडी के चुनाव प्रचार में जान फूंक रहे थे, लगातार वो चुनाव प्रचार कर रहे थे और इस तरह से उन्होंने अपने ही इलाके में ये शानदार परफॉर्मेंस दिया है। वहीं बात अगर BJP के सांसद मनोज तिवारी की की जाए तो मनोज तिवारी के जो संसदीय क्षेत्र है यानी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली, वहां कांटे का मुकाबला देखने को मिला है और यहां कुल 41 वोट में से 18 पर BJP और 17 पर aam aadmi party की जीत हुई है, जबकि कांग्रेस के खाते में चार सीटें गई हैं और अन्य को दो सीटें हासिल हुई हैं। यानी मनोज तिवारी ने भी अपने जो क्षेत्र है वहां बेहतर प्रदर्शन किया है, जिसमें 41 वार्ड उनकी ईस्ट नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में थे और वहां से 18 BJP और 17 aam aadmi party ने हासिल किए हैं। बात अगर चांदनी चौक इलाके की की जाए तो चांदनी चौक के जो सांसद हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, उनके इलाके में BJP ने aam aadmi party से बेहतर प्रदर्शन किया है। यहाँ कुल 30 वार्ड के नतीजे आए और इनमें से 16 पर BJP को जीत मिली तो 14 पर aam aadmi party ने कब्जा जमाया है। इस तरह से ये तमाम नतीजे सामने आए हैं। अलग अलग सांसद जो हैं BJP के, उनके क्षेत्रों की हम बात कर रहे हैं। वहीं साउथ दिल्ली की अगर बात की जाए, जहां के सांसद रमेश बिधूड़ी हैं, वो दरअसल बिधूड़ी के इलाके में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है। कुल 33 वार्ड पर अगर नजर डालें तो aam aadmi party को 23 सीटें मिली हैं, जबकि BJP के खाते में सिर्फ तेरह सीटें गई हैं और यहां एक सीट कांग्रेस पार्टी के खाते में गई है। वहीं बात अगर प्रवेश साहिब सिंह की की जाए तो जो कि BJP के सांसद हैं वेस्ट दिल्ली से, वहां aam aadmi party का परफॉर्मेंस बेहतर रहा और वहां BJP को हार का सामना कहीं ना कहीं नतीजों में करना पड़ा है। ज्यादातर सीटों पर कुल 38 वार्ड के नतीजे आ गए हैं, जिनमें से 24 पर aam aadmi party को जीत मिली है, जबकि 14 सीटों पर BJP ने कब्जा जमाया है। तो ये तमाम आंकड़े हैं जो कि सामने आ रहे हैं। मीनाक्षी लेखी की भी नई दिल्ली में कहीं ना कहीं वहां उन्हें भी कम वार्ड हासिल हुए हैं और इस तरह से 25 वार्ड में से 20 पर aam aadmi party, 5 पर BJP ने कब्जा जमाया है। तो कुल मिलाकर ये तमाम अलग अलग जो दिल्ली में लोकसभा की सात सीटें हैं जहां पर BJP के सात सांसद हैं, उनके हम संसदीय क्षेत्रों की बात कर रहे हैं। नॉर्थ वेस्ट दिल्ली जहां हंसराज हंस जो हैं वहां से आते हैं, तिरालीस वार्ड उनके संसदीय क्षेत्र में आते हैं और यहां भी aam aadmi party का परफॉर्मेंस BJP से अच्छा रहा। कुल aam aadmi party ने 26 तो BJP ने 14 सीटों पर जीत हासिल की। तो कुल मिलाकर इस तरह का परफॉर्मेंस जो है वो कहीं ना कहीं BJP के इन तमाम सांसदों के संसदीय क्षेत्र में देखने को मिला। लेकिन सबसे बेहतर और सबसे अच्छा परफॉर्मेंस जो प्रदर्शन है इन चुनाव में कहीं ना कहीं वो BJP के जो सांसद हैं gautam gambhir, जो कि पूर्व क्रिकेटर हैं, जिन्होंने खूब चुनाव प्रचार दिल्ली MCD में किया है, तमाम बड़े हमले केजरीवाल पर बोले हैं और उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र यानी ईस्ट दिल्ली में भी बेहतर प्रदर्शन किया है और यही वजह है कि aam aadmi party को शिकस्त देने में वो कामयाब हो पाए हैं। वहां जो नतीजा सामने आए हैं, 36 वार्ड में से 22 BJP के खाते में गए हैं, 11 पर aam aadmi party जीती है।
जिसको लेकर अब gautam gambhir ने जाहिर तौर पर ट्वीट भी किया है, खुशी जाहिर की है। तो कुल मिलाकर ये तमाम जो एमसीडी के चुनाव नतीजे हैं ये सामने आ चुके हैं, जहां 250 सीटों पर जो चुनाव हुआ उसमें 134 सीटें aam aadmi party को मिली। हालांकि aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal का ऐसा दावा था कि वो 230 सीटें हासिल करेंगे और BJP 20 से भी कम सीटों पर सिमट कर रह जाएगी, लेकिन जो एग्जिट पोल के आंकड़े थे वो भी aam aadmi party को प्रचंड बहुमत दे रहे थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आ, कहीं ना कहीं नेक टू नेक मुकाबला जो है वो MCD में देखने को मिला और अब जब नतीजे पूरी तरीके से स्पष्ट हो चुके हैं, बहुमत aam aadmi party के पास जरूर है, arvind kejriwal के खाते में जरूर गया है, लेकिन जिस तरह के वादे, जिस तरह की बातें उनकी तरफ से कही गई थी उसके अनुरूप नतीजा नहीं आया है। BJP के लिए ये अच्छी जीत इसलिए कही जाएगी क्योंकि BJP कहीं ना कहीं जिस तरह से लगातार घिरी हुई थी, aam aadmi party जिस तरह से आरोप लगा रही थी, जिस तरह से सीटों के दावे किए जा रहे थे, उसमें BJP ने aam aadmi party को कड़ी टक्कर दी है। 104 सीटें BJP ने हासिल की हैं, कांग्रेस पार्टी 9 सीटों पर रही है। और आपको ये बता दें कि BJP के तमाम नेताओं के ट्वीट, तमाम नेताओं के बयान इस पूरे चुनाव नतीजे पर सामने आए हैं। मनोज तिवारी का ये कहना है कि aam aadmi party की नैतिक रूप से हार हुई है, भले ही नतीजों में जीत हुई हो, चूंकि जिस तरह के उनके दावे थे उसके अनुरूप रिजल्ट नहीं आए हैं aam aadmi party के पक्ष में, तो ये उनकी नैतिक रूप से हार है। वहीं aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal ने मीडिया से बातचीत की है, उन्होंने पूरा भाषण दिया है। उनका बयान आया है कि दिल्ली को साफ सुंदर बनाने के लिए हर पार्टी, हर व्यक्ति, हर बच्चे से योगदान उन्होंने मांगा है। अब देखना होगा कि जब aam aadmi party एक सौ चौंतीस सीटों पर जीती है, बहुमत उनके पास है, तो आखिर किस तरह का अब राजनीतिक समीकरण क्या होंगे, क्या बनेंगे, क्या बिगड़ेंगे, क्या आने वाले वक्त में तस्वीर साफ होगी। लेकिन फिलहाल जो वादे अब aam aadmi party ने किए हैं, जाहिर तौर पर जनता उन वादों को नहीं भूलेगी। देखना दिलचस्प होगा कि क्या वो वादे पूरे होते हैं या फिर जिस तरह से BJP के सांसद gautam gambhir की ओर से ट्वीट किया गया है और लिखा गया है कि गाजीपुर कूड़े का पहाड़ हम ही खत्म करेंगे, जय हिंद। तो इस पर भी गौर करना होगा कि gautam gambhir अपने इस वादे पर कितना अड़िग रहते हैं। फिलहाल जो नतीजा है कम से कम उनके संसदीय क्षेत्र में वो उनके पक्ष में गया है। BJP ने शानदार और बेहतरीन प्रदर्शन उनके क्षेत्र में किया है।
ईस्ट दिल्ली से वो BJP के सांसद हैं, चुनाव प्रचार में काफी एक्टिव रहे हैं। केजरीवाल उनकी पार्टी को जमकर भ्रष्टाचार के मुद्दे पर घेरा है और अब जब चुनावी नतीजा सामने आया है तो उन्होंने दिल्ली की जनता को धन्यवाद दिया है कि BJP ने भी आ, कम से कम बेहतर प्रदर्शन इन चुनाव में किया है। भले ही पंद्रह साल तक दिल्ली में MCD में सत्ता में रही BJP फिलहाल सत्ता में नहीं है, लेकिन जिस तरह से ये नेक टू नेक मुकाबला हुआ है उससे कहीं ना कहीं BJP के तमाम नेता काफी खुश और गदगद नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं एक जवाब भी दे रहे हैं कि जो aam aadmi party के बड़े लीडर्स थे, फिर बात चाहे सिसोदिया की की जाए, बात चाहे तमाम दूसरे लीडर्स की की जाए, उनके क्षेत्र में आपने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। आखिर क्या वजह है? क्या भ्रष्टाचार वजह है? क्या घोटाले वजह है? ये साफ तौर पर दिल्ली की जनता ने कहीं ना कहीं एक जवाब दिया है और यही BJP का कहना है। फिलहाल BJP aam aadmi party की इस जीत को भी हार बता रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।